Hello guys, welcome to c p sharma classes। आज अपन organic chemistry के जो IUPAC naming है इसमें Spiro compounds की IUPAC naming देखने वाले हैं। अब देखो सबसे पहले कि Spiro compounds कौन से कंपाउंड होते हैं, मैं बताता हूँ आपको। जैसे दो वलय होगी, दो रिंग चे, दो रिंग होगी, अगर वो आपस में एक ही संधि के द्वारा जुड़ी हुई हो तो वो होते हैं Spiro compound. जैसे देखो एक ये वलय है, दूसरी अपन ये वलय बना देते हैं, ठीक है। अब ये एक इस पॉइंट से जुड़ रही हुई है तो ये हो गई आपकी स्पाइरो। आया समझ में? तो इसे बोलते हैं स्पाइरो। अब इसकी IUPAC naming किस प्रकार करते हैं इस प्रकार वाले कंपाउंड्स की, तो इनकी IUPAC naming करने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, स्पाइरो शब्द का यूज करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, स्पाइरो, ठीक है। अब क्या करेंगे आप इसमें, इस संधि को छोड़ के, इस पॉइंट को छोड़ के इसमें कार्बन के नंबर हैं उनको गिनेंगे। जैसे इसमें है वन एंड टू, ठीक है, इस संधि को छोड़ते हुए, ओके, समझ में आया। दूसरी देखिए इसमें कितने हैं, वन टू थ्री, ओके, लिख लिया नंबर। अब क्या करेंगे, स्पाइरो के बाद में देखिए यहाँ पे कितने नंबर हैं, दो, ओनली दो कार्बन है तो दो। यहाँ पे कितने, वन टू थ्री, कितने हैं, तीन, ऐसे लिख देंगे आप वर्किट में। इसके बाद में अब देखिए कुल टोटल कितने कार्बन हुए इसमें, one two three four five six, दोनों रिंग में टोटल कितने कार्बन हैं उनको आपको लास्ट में लिखना है। तो क्या हो गया, हेक्सेन। ओके, समझ में आया। एक एग्जाम्पल ये हो गया। दूसरा एग्जाम्पल अपन लेते हैं, देखिए जैसे ये रिंग बना दी आपने, ये रिंग है आपकी, यहाँ से एक ये तीन की रिंग और लगा दी मान लो। अब देखो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, स्पाइरो लिख लिया आपने। अब देखिए इस संधि को छोड़ के कार्बन की संख्या देखिए रिंग्स में, यहाँ पे एक और दो, दो हैं इसमें, तो आप लिखेंगे दो। इसमें कितने हैं, इसको छोड़ते हुए, पॉइंट को छोड़ते हुए one two three four five, कितने हैं, फाइव। ओके, ये लिख दिया। अब देखिए टोटल कितने कार्बन है इसमें, one two three four five six seven eight, तो एट हो गया, तो आपके पास क्या हो गया, ऑक्टेन। ओके गाइस, समझ में आया Spiro compound की आपको नेमिंग करना इस प्रकार से करते हैं। चलो एक एग्जांपल और बताते हैं आपको, इस प्रकार से करना है। Spiro compound क्या होते हैं, आपको देखना है कि दो रिंग है भाई साहब आपके पास, अगर दोनों रिंग किसी एक ही संधि से जुड़ी हुई हो तो उसे आप क्या बोलेंगे, स्पायरो। ओके, समझ में आया? इसे बोल देंगे क्या, स्पायरो। अब देखिए इसमें नेमिंग किस प्रकार करेंगे। सबसे पहले आप सब लिखेंगे स्पायरो, लिख दिया। इसके बाद में अब देखिए इस पॉइंट को छोड़ते हुए, इस पॉइंट को छोड़ते हुए संधि वाला जो पॉइंट है ना उसको छोड़ते हुए कार्बन गिनिए, वन टू थ्री फोर, यहाँ पे कितने हैं चार, यहाँ पे वन टू थ्री फोर, चार कार्बन है तो लिख दीजिए चार इस वाली रिंग में, दूसरी वाली रिंग में चार। ओके, समझ में आया। अब देखिए आगे कितने टोटल कितने कार्बन है, वन टू थ्री फोर, एक संधि वाला पाँच छः सात आठ नौ, कितने हो गए नौ, तो क्या हो गया नोनेन। तो इस प्रकार आपको इनकी नेमिंग करनी है। आगे Spiro compound की नेमिंग करना समझ में आया ना भाई, इसमें कुछ भी नहीं करना, सिंपल देखना। आपके पास जो रिंग है देखिए ऐसी रिंग आ गई दो, अगर दोनों एक ही संधि पॉइंट से जुड़ी हुई है तो इसको आप क्या बोलेंगे, स्पायरो। समझ में आया? तो ये हुई आपकी Spiro compounds की नेमिंग। टफ से टफ क्वेश्चन आएगा तो भी इसी प्रकार से करना है। इस मेथड को याद रखो, पूरी IUPAC naming हो जाएगी आपकी Spiro compounds की। ओके गाइस, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिएगा c p sharma classes को। Thank you guys, thank you so much.